दोस्तों, रोजाना गवर्नमेंट जॉब्स की अपडेट सबसे पहले पाने के लिए यहाँ से सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबा लें। दोस्तों, एक बार फिर से हम आपके लिए ग्रुप डी भर्ती 2021 की अपडेट लेके आ चुके हैं। जी हाँ दोस्तों, इस भर्ती का ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी हो चुका है और ऑनलाइन आवेदन प्रक्रिया भी स्टार्ट हो चुकी है। पोस्ट की अगर बात की जाए तो ग्रुप डी की पोस्ट निकली है। वैकेंसी टोटल तीन हज़ार चार सौ छियासठ है। क्वालिफिकेशन दसवीं बारहवीं पास है। लास्ट डेट अप्लाई ऑनलाइन करने की 22 अगस्त 2021 है। इस वीडियो में हम आपको पूरी जानकारी देंगे कि क्या यहाँ पर पोस्ट वाइज और कैटेगरी वाइज वैकेंसीज निकली है, क्या कंप्लीट eligibility क्राइटेरिया है, कैसे आप इस भर्ती की ऑफिशियल नोटिफिकेशन की Pdf डाउनलोड कर सकते हो, कैसे अप्लाई कर सकते हो और कब से कब तक आप अप्लाई ऑनलाइन कर सकते हो। स्टेप बाय स्टेप पूरी जानकारी हिंदी में देखने के लिए बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो में अंत तक। इस वीडियो को पूरा देखने पर ही आपके सभी सवाल और डाउट क्लियर होंगे। तो चलिए दोस्तों, बिना कोई वक्त गंवाए शुरू करते हैं ग्रुप डी भर्ती 2021 की पूरी जानकारी। जी हाँ दोस्तों, ये भर्ती निकली है National Health Mission, राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन एनएचएम और Public Health Department, सार्वजनिक आरोग्य विभाग PHD के अंतर्गत। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर मेडिकल सेक्टर के अंतर्गत ग्रुप डी की पोस्ट निकली है। सभी पोस्ट की जानकारी आप कैटेगरी वाइज वैकेंसीज और पोस्ट वाइज वैकेंसीज की पूरी जानकारी आप नोटिफिकेशन से चेक कर सकते हो। टोटल वैकेंसी तीन हज़ार चार सौ छियासठ निकली है। पे स्केल की बात की जाए तो एनआरएचएम रूल के अकॉर्डिंग प्रति माह के लिए प्रोवाइड की जाएगी। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की अगर बात की जाए तो दसवीं और बारहवीं पास अप्लाई कर सकते हैं। एज लिमिट अठारह से अड़तीस, चालीस, तैंतालीस, पैंतालीस और पचास वर्ष है। फीस की जानकारी आप कैटेगरी वाइज नोटिस से ही चेक कर सकते हो। सिलेक्शन होगा टेस्ट और इंटरव्यू के आधार पे, ऑनलाइन ही आप अप्लाई कर सकते हो। महाराष्ट्र जॉब लोकेशन है। ऑफिशियल वेबसाइट की अगर इसमें बात की जाए तो arogya dot Maharashtra dot G O V dot in या फिर N R H M dot Maharashtra dot G O V dot in और आरोग्य भर्ती दो हज़ार इक्कीस डॉट इन पोर्टल से आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो। बात अगर इंपॉर्टेंट dates की की जाए तो ऑनलाइन आवेदन 9 अगस्त 2021 से स्टार्ट हो चुके हैं। लास्ट डेट अप्लाई ऑनलाइन करने की 22 अगस्त 2021 है। दोस्तों, इस भर्ती के बारे में और ज़्यादा जानकारी के लिए आपको हमारी वेबसाइट का लिंक नीचे description plus first comment box में मिल जाएगा और हमारे इस पेज पर विजिट करके इस पेज के एंड में आप देख सकते हो इंपॉर्टेंट लिंक्स का यहीं पर आपको सेक्शन दिया हुआ है। यहीं पर आप ऑफिशियल Notification Pdf के लिंक पर क्लिक करके इसकी ऑफिशियल नोटिफिकेशन के Pdf डाउनलोड कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, साथ ही साथ अप्लाई ऑनलाइन करने के लिए भी लिंक दिया गया है। इस लिंक पर क्लिक करके आप यहाँ से ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो। ग्रुप डी का ये एप्लीकेशन फॉर्म है। यहाँ पर आपने अगर पहले से रजिस्ट्रेशन किया हुआ है तो आपको लॉगिन हेयर का सेक्शन दिया हुआ है। इधर लॉगिन आईडी, पासवर्ड और कैप्चा फिलअप करने के बाद में लॉगिन करना होगा और ऑनलाइन आवेदन फॉर्म फिलअप करना होगा। अगर आपने पहले से रजिस्ट्रेशन नहीं किया तो आपको न्यू रजिस्ट्रेशन का सेक्शन भी दिया गया है। यहाँ पर आपको first name, middle name, last name, father's name, mobile number, email ID, Aadhaar number करने के बाद में सबमिट करना होगा और रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करने के बाद में ऑनलाइन आवेदन फॉर्म ध्यानपूर्वक भरना होगा। जी हाँ दोस्तों, ऐसे आप ग्रुप डी की इस भर्ती के लिए सिंपली ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो। साथ ही साथ दोस्तों हमारे पोर्टल पर ऑफिशियल लिंक भी दिया गया है, बाकी की जानकारी के लिए आप यहाँ पर विजिट कर सकते हो। यहाँ से भी आप देख सकते हो राइट साइड में ग्रुप डी का यहाँ पर एप्लीकेशन फॉर्म है, साथ साथ ग्रुप सी के लिए भी यहाँ पर ऑनलाइन आवेदन पत्र मंगाए जा रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, यहाँ से आप एडवर्टाइजमेंट, आप इसका डिटेल एडवर्टाइजमेंट चेक कर सकते हो। यहाँ पर टैब दी गई है, इस टैब पर क्लिक करके आप इसकी डिटेल नोटिफिकेशन सिंपली चेक कर सकते हो। यहाँ पर आपको post wise vacancies, qualification, salary की कंप्लीट डिटेल्स दी गई है। साथ ही साथ ऑनलाइन आवेदन करने के लिए पूरी डिटेल्स भी दी गई है कि कैसे आप ऑनलाइन फॉर्म फिलअप कर सकते हो। और साथ ही साथ दोस्तों यहीं पर वैकेंसी की भी आपको डिटेल्स दी गई है। इस लिंक पर क्लिक करके आप यहाँ से अलग-अलग स्टेट के लिए यहाँ पे वैकेंसी चेक कर सकते हो। यहाँ पर आपको वैकेंसी की ग्रुप डी की पूरी लिस्ट दी गई है, यहाँ से आप सिंपली चेक कर सकते हो। और साथ ही साथ दोस्तों यहीं पर आप एज लिमिट की जानकारी भी चेक कर सकते हो। एज लिमिट पर क्लिक करके आप यहाँ से एज लिमिट की पूरी डिटेल चेक कर सकते हो। साथ ही साथ एप्लीकेशन फीस की भी आपको यहाँ पर जानकारी दी गई है। तो दोस्तों ऐसे आप ग्रुप डी की इस भर्ती के लिए सिंपली ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें। साथ ही साथ दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे भी सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस पर हम डेली गवर्नमेंट जॉब्स की ऐसी ही बिग अपडेट अपलोड करते हैं।